गुद इवनिंग स्टुडेंट्स क्लास टेंथ के लिए जो हमारा चल रहा है टॉपिक फास्ट वीजन तो आज हम चैप्टर फाइव और चैप्टर थार्टीन के इंपॉर्टन कोश्चन्स डिस्कस करेंगे बेसिक से ही स्टार्ड करेंगे जैसे स्पोस करो कॉश्चन आपको यह आया एक्जाम में ए की वैल्यू 7 ड की वैल्यू 3 एन की वैल्यू 8 देन वाट इस ए एन एन क्या निकलेगा हमारा एन का हमारा फार्मूला आता है ए प्लस एन माइनस 1 आउटसाइड डी तो यहां पर हम वैल्यू पुट करेंगे ए की 7 एन की वैल्यू 8 7 इंटू 3 21 इस 28 इस आवर आंसर तो नेक्स्ट कोश्चन है हमारे पास ऐसा कोश्चन आपको आ सकता है एक्जाम में जैसे यह बाक्स लिखा हुआ है फिर 30 यहां पर यहां पर again 3 तो यह बाक्स निकालने हमने तो यह बाक्स कैसे निकालनेंगे सबसे पहले यह दिखेंगे यह फर्स टर्म है यह सेकंड टर्म यह थर्ट टर्म यह फोर्थ टर्म तो सेकंड टर्म हमें गिवन है 13 and fourth term के मन हमें यहाँ पे 3 यह बनेगा a plus d is equal to 13 a plus 3 d is equal to 3 तो इनको लिखेंगे यहाँ पे a plus 3 d is equal to 3 a plus d is equal to 13 इसको solve करेंगे हम यहाँ पे 2 d is equal to minus 10 d की value आगी minus 5 अब d की value minus 5 इस equation में put करेंगे इसमें भी put कर सकते हो यहाँ पे a कितना आ गया हमारा 18 हमारे पास a भी आ गया और यहाँ पे d भी आ गया तो यह हमने first term निकालने थी first term हमारी a होती है और यह हमारी third term है third term का formula a plus यहाँ पे अगर 3 लिखा हुआ है तो यहाँ पे लिखे जाएगा 2 d a की value कितनी है 18 plus 2 into minus 5 18 minus 10 is equal to 8 तो यह basic से जो question थे वो हमने discuss किये पहले तो next इसमें question discuss करेंगे question number third आपको यह भी लिखा आएगा find n number of terms निकालो कितनी है तो a की value 7 d की value 13 minus 7 is 6 last term given है तो last term का formula apply करेंगे यहाँ पे tn की value पूट करेंगे इसको minus करेंगे 198 cancel कर देंगे यहाँ पे n की value हमारी 34 ऐसा question आ सकता है आपको next जो question है हमारा question number four question number four ऐसा question आपको आ सकता है if ninth term t9 99 है and 99th term 9 है तो find 108 term यह निकालना है हमने तो कैसे निकालेंगे इसको इसको split करेंगे हम a plus 8d इसको तोड़ेंगे यहाँ पे a plus 98d minus minus 90d is equal to 90 d की value minus 1 d को यहाँ पे put करेंगे first equation में a की value कितनी आगे हमारी 107 तो हमें कहा गया है निकालने को 108th term तो a plus 107d a की value पुट करेंगे यहाँ पे और d की value 107 minus 107 0 answer आजाएगा question number fifth हमारा पुट के यहाँ पूब आजाएगा पूब आजाएग गोगा गोगाँ पुट करेंगे यहाँ 29th term is double the 19th term. तो 9th term 0 means, T9 is equal to 0 means, A plus 8D is equal to 0. यहाँ पर लिखेंगे, A की value निकाल लेंगे यहाँ से. अब हम निकालेंगे यहाँ से 29th term, A plus 28D, minus 8D plus 28D, 20D आ जाएगा यह, अब 19th term निकालेंगे, A plus 18D, minus 8D plus 18D, तो यही तो हमने प्रूप करना है, 29th term इससे double होनी चाहिए, यह 10 है, यह 20 है, यह double ही है, hence food. Next, यह भी कोशियन इंपोर्टन है, है तो NCRT, which term of AP, 3, 5, 15, 27, will 132 more than its 54th term. तो इस कोशियन में हम क्या करेंगे, A की वैल्यू 3 गिवन है, D की वैल्यू 15-3 is 12, तो हम स्पोर्ज कर लेंगे, जो TN है, इसकी 54th term से 132 ज़्यादा है, तो 132 इदर एड़ करेंगे, यहाँ पे, तो इस पे formula apply कर देंगे, यहाँ ज़्यादागा, A plus 53D, A के साथ ही cancel, N तो निकालना है हमने, D की value put करेंगे, यहाँ ज़्यादागा, N minus 1 into 12 is equal to, यहाँ से 12 common, यह cancel हो जाएगा, तो N minus 1 is equal to, 64, N is 65, 65 तरम जो है, वो 54 तरम से, 132 ज़्यादा होगी इसकी, तो next देखते हैं, question number 7, यह question है, term from the end, term from the end, important है यह question, find 6th term, from end, of AP, 17, 14, 11, and so on, minus 40, तो इसमें हम करेंगे, सबसे पहले, A की value 17, D की value 14, minus 17, is minus 3, इसे करते हैं बच्चे, start ऐसे कर देते हैं question को, जो की गलत है, तो term from the end question में हम क्या करेंगे, इसको starting में, इसको ना reciprocal कर देंगे, सारे question को, यह आ जागा, minus 40, 11, 14, 17, अब A की value minus 40, D निकलेगा हमारा, 14 minus 11 is minus 3, तो हमने term निकालने है 6 था, तो A plus 5D, बस, minus 55 is our answer, यहाँ पे, यहाँ पे हमारी 3, जो है positive आएगा, answer आजाएगा, minus 25, यह important question है इसका, और देखते हैं, ऐसा ही question, जो आपको exam में आ सकता है, यह वाला भी आ सकता है, find k, if, 2 k minus 1, 9 k, 5 k plus 23, और in AP, तो इस question को आप कैसे करेंगे, अगर यह AP में हैं, तो second term minus first term, sign change करेंगे, third term minus second term, तो अब इसको solve करेंगे, आजागा, 7 k plus 1 is equal to, minus 4 k plus 23, 11 k is equal to 22 k की value आजागी 2, यह भी important question है, ऐसा question आपको आ सकता है exam में, तो यह तो बिल्कुल भी आपने छोड़ने नहीं है question, next question number 9, एक एक एसा question भी आ सकता है, if M-th term of AP is 1 upon N, and N-th term is 1 upon M, then show that M-th term is 1, यह भी important question है हमारा, तो सबसे पहले M-th term means, ऐसे लिखेंगे, N-th term को ऐसे लिखेंगे, इसका फार्मूला A plus M minus 1 outside D, 1 upon N, A plus N minus 1 outside D, 1 upon M, दोनों को subtract करेंगे, A, 1 upon N minus 1 upon M, यह cancel हो जाएंगे, D common, bracket open, sign change, because यहाँ पर minus है, यहाँ जाएगा M minus N, और यहाँ पर हमारे पास M minus N, common आजएगा, cancel, D की value, 1 upon MN है, हमारे पास, question कोई भी आए, उसको solve करना, start करो, बस, इसको यहाँ पर put करेंगे, D की value put करेंगे, A की value आजएगी, 1 upon N minus M minus 1 upon MN, MN, LCM, तो यह आजएगा, यहाँ पर M minus M plus 1, तो A की value भी हमारी, 1 upon MN आजएगी, तो हमने निकालना कौन सा है, MN term, तो यह बन जाएगा, A plus MN minus 1, outside D, A की value, D की value, 1 upon MN common, यह आजएगा, 1 plus MN minus 1, 1 के साथ 1 cancel, तो हमारे पास, यहाँ पर MN upon MN, बचा, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, MN upon MN, cancel होने के बाद, हमारा one answer आएगा, जो की हमने prove करना है, तो next question देखते हैं, question number 10, next हमारा है, three numbers in AP, four numbers in AP, यह आपने याद कर लेने हैं, exam के लिए, AP के three numbers होते हैं, A minus D, A, A plus D, four number, A minus 3D, A minus D, A plus D, A plus 3D, तो इसके related जो question है, हमें क्या सकता है, जैसे की, the sum of, three numbers, in AP, is 27, and their product, is 405, find numbers, तो सबसे पहले, three numbers AP के हम लिखेंगे, पहली condition है, इनका sum, तो इनका sum लिखेंगे हम, 27, तो D के साथ, D cancel, 3A is equal to 27, A की value 9, अब इनकी product, A minus D, into A, into A plus D, 405 है, तो A की value 9, पुट करेंगे यहाँ पे, यह 9, इनके साथ cancel हो जाएगा, यहाँ पे formula, A minus BA plus BA square, minus B square, अब इसको solve करेंगे, यहाँ पे हम, minus D square is equal to 45, minus 81, तो यह आजएगा मरा, 36, तो D की value, plus minus 6 आजएगी, यहाँ आजएगी, A भी हमें पता है, D भी पता है, तो numbers निकालने हैं हमने, तो एक number है, A minus D, A, A plus D, तो पहले तो हम, A की value 9, पुट करेंगे, और D को plus 6, 3 आगया, 9 आगया, 9 plus 6, 15, अगर minus 6, 6 पुट करेंगे, तो यह reciprocal में आएगा, 15, 9, 3, ठीक है, अब देखें, next, वो आगया, sum of AP, sum of AP, AP का sum कैसे निकालना है, sum of AP, उसके question देखते हैं, जैसी यह question है, 1 by 15, 1 by 12, 1 by 10, and so on, 11 terms तक, इसका sum निकालना है, तो sum निकालने के लिए, सबसे पहले हमारे पास, A की वेल्यू, 1 by 15, D की वेल्यू, 1 by 12, minus 1 by 15, तो LCM कितना आएगा, यहां पे 15 और, 60 LCM, 1 by 60, N की वेल्यू 11, तो हम SN का फार्मूला अप्लाई करेंगे, N by 2, 2A plus N minus 1, outside D, इसमें value पुट करेंगे, 11 minus 1, outside D, तो इसको सॉल्ब कर देंगे, 11 by 2, 2 by 15, plus 10 by 60, LCM 60, 8 plus 10, 18 by 60, 9, 3, 20, 33 by 20 is our answer, नेक्स देखते हैं, question number 12, इसी का ही, question ऐसा भी आ सकता है आपको, जैसे, A की value 7 given है, A 13 given है, 35, पुच्छा जाए, find D, and, S 13, यह निकालो, यह पुच्छा गया हमे, तो हम इसको कैसे करेंगे, तो यह आ जाएगा, A 13 means, A plus 12 D, A की value 7, तो D की value आ जाएगी, 28 by 12, 7 by 3, हमेने निकालना है, S 13, तो N की value 13 by 2, 2 into A की value, 13 minus 1 into D, 13 by 2, 14 plus 12 into 7 by 3, 42, 21 into 13 करेंगे, 273 is our answer, यह हमारा answer है, तो next question number 13 देखते हैं, काफी question है इसके तो जितने करोगे कम है, लेकिन मैं आपको सारी important ही करवा रहा हूँ, अगर यह करके जाओगे, question आपका attempt हो जाएगा exam में, how many terms, ऐसा भी निकाल आ सकता है question आपको, how many terms, of AP, 9, 17, 25, must be taken to give a sum of 636, तो इसको कैसे करेंगे, A की value 9, D की value 17 minus 9 is 8, S N गिवन है, तो आपने S N का formula apply करना है, वहाँ पे इसकी value पुट करोगे, N हमें पता नहीं यहाँ पे, 2 into A की value, plus N नहीं पता, into D, यह multiply हो जाएगा, आप ऐसे भी कर सकते हो, 636 is equal to N by 2, 2 अंदर से common आगे, 9 plus 8 N, 4 N, minus 4, 636 is equal to N, into 4 N, plus 5, तो यह आजएगा, 4 N square plus 5 N, minus 636 is equal to 0, इसको आप D वाले method के साथ solve करोगे, N की value 12 आएगी हमारी, तो यह आप कर सकते हो, next जो इसमें question है important, वो देखते हैं कौन सा है हमारे पास, यह question सबसे ज़्यादा important है इसका question, S, N given होगा आपको, find A and D, A, P भी निकालने को कह सकता है आपको, S, N लिखेंगे पहले, वहाँ पे N को 1, 2, 3 and so on put करेंगे, पहले one put करेंगे, तो यह S1 means only first term, one term का sum है हमारा कास, तो एक ही value हमारे पास आगी यहाँ से, S2 means हमारे पास two term का sum, 10 आ गया, यह दो term का sum है, first plus second, first A होगी, second यहाँ पे A plus D होगी हमारी, अब यहाँ पे A की value put करेंगे, D कितना आएगा, 10 minus 4, 6, यही निकालने को कहा है हमें, question complete, यह बहुत ही ज़्यादा important question आपका exam के लिए, इसको नहीं छोट के जाना आपने, next question number 15, इसी चप्टर का, if S1, S2, S3 are sum of N, 2N, 3N terms of AP, show that, S3 is equal to 3 time, S2 minus S1, यह हमने prove करना है, अच्छा कुश्य नहीं यह भी, तो S1 हमारा sum है, N terms का, N, 2A plus N minus 1 outside D, S2 हमारा sum है, 2N terms का, N की जगा पर वहां पर put कर देंगे, 2N, और S3 हमारा sum है, 3N का, यह दिखिए, अब हम right and side लिखेंगे यहां पर, easy बहुत है question, S2 minus S1, तो इनको हम minus करेंगे यहां पर, S2 की value लिखेंगे यहां पर, 2N by 2, 2A plus 2N minus 1 outside D, minus N by 2, 2A plus N minus 1 outside D, अब यहां पर हम देखेंगे common क्या आ रहा है हमेरे पास, 3, 7 में N, 7 में 2, यह common आ गया बाहर, और यहां पर एक 2 बचा, 2A plus, multiply कर देंगे यहां पर, 2N D minus D, यहां पर, 2A plus N D minus D, तो यह लिखा जाएगा, 3N by 2, 4A plus 4N D minus 2D, minus 2A minus N D plus D, यहां पर देंगे लिखा जाएगा, 3N by 2, 2A plus D common, 3N minus 1 outside D, तो यह हमारा किसका फार्मूला है, कोशन में ही देखेंगे, यह फार्मूला है हमारा S3 का, तो यही तो हमने प्रूब करना है, कोशन कम्प्लीट, नेक्स कोशन देखते हैं, इसी का ही कोशन नमबर 16, very very important, कोशन नमबर 16, the sum of N terms, 2 APs, बहुत इंपोर्टन कोशन है, इन रेशो, 7N प्लस 1 अपन 4N प्लस 27, फाइंड, रेशो आफ देर, 11 तर्म्स, यह निकालना है हमने कोशन, अब इस कोशन में करेंगे, हमारे पास दो APs हैं, 1st AP की 1st term हम लिखेंगे, A1, और 2nd की लिखेंगे, 1st term A2, common difference, दोनों का अलग-अलग है, यहाँ पे D1 और यहाँ पे D2, SN दोनों का अलग-अलग है हमारे पास, तो रेशो निकालेंगे यहाँ पे, N दोनों की सेम है, N by 2, 2A1 प्लस N-1 आउटसाइड D1, N by 2, 2A2 प्लस N-1 आउटसाइड D2, तो यहाँ पे आप क्या करोगे यहाँ पे, जो कैंसल होता है, उसको कैंसल करेंगे हम पहले, यह कैंसल हो जाएंगे, और यहाँ से 2 कॉमन निकाल लेंगे, A1 प्लस N-1 आउटसाइड D1, 2 कॉमन, A2 प्लस N-1 आउटसाइड D2, 2 के साथ 2 कैंसल, अब हमें कहा गया है, रेशियो आफ देर 11 टर्म, means A प्लस 10 D, दोनों की 11 टर्म का जो रेशियो है, तो सारा कुछ सेम है हमारे पास, इट मीन्स यह वाली वैल्यू यहाँ पे, इसके इक्कुल है, तो N-1 बाइ 2 is equal to 10, N की वैल्यू हमारी 21 आगी यहाँ पे, तो यह 21 हम यहाँ पे question में बुट करेंगे, जो given है यहाँ पे, N की जगा पे, 7 into 21 प्लस 1, 4 into 21 प्लस 27, तो यह आएगा हमारा 148 upon, 111, 4 by 3 आज़ेगा, 4 ratio 3, important question है, यह नहीं छोड़के जाना आपने, very very important है यह, तो, यह हमारा chapter 5 था, अब हम जो discuss करेंगे, वो है chapter number 13, chapter 13 discuss करेंगे अभी, important, question number 1 इसका, जो की बहुत ही ज़्यादा important है, जो हमारा first question है, वो है, आपकी exercise है, उसमें 13.1 question है, 13.1, इसका first question है, 13.1 का, तो हमारे पास 2 cube given है, जो हमारे पास दो cube गिवन हैं, ऐसे, इनको साथ साथ हमने join कर दिया, volume given है हमें, cube का, 64, तो volume का formula होता है, side cube, तो हमारे पास side कितनी आगी यहाँ पे, 4, तो अब हमें कहा गया है, यह 4 है, तो यह भी 4 है, तो हमारे पास length कितनी होगी, 8, तो breadth तो सेम ही रहेगी, height भी सेम, तो total surface area निकालने को कहा गया है, 2 into LB, BH, plus HL, तो यह जगा, 2 into 8 into 4, plus 4 into 4, plus 4 into 8, 2 into 32, plus 16, plus 32, this is 80, 160 cm square, यह हमारा first question था exercise का, जो की important है, मैं आपको वोई question discuss करूँगा, यहाँ पे, जो exam के लिए important है, तो next जो question है हमारा, exercise 13.1 का second question, exercise 13.1 का second question, वो discuss करेंगे, अब इसमें क्या है हमारे पास, एक hemisphere, given है आपको, इसके उपर आपको, एक cylinder, दिया हुआ है, यह हमारे पास solid है, तो सबसे पहले, आपने क्या करना है, एक side आप लिखोगे, hemisphere, एक side लिखोगे, आप cylinder, तो hemisphere की side, हम लिखेंगे, radius, इसका diameter, दोनों का same ही है, 14, तो radius आजाएगा, 7, और क्या given है हमें, इसकी total height हमें given है, 13 cm, तो cylinder की height कितनी हो जाएगी, 13 minus 7, 6 cm, अब हमने निकालना क्या है, inner surface area, inner surface area, इसका, solid का, तो वह आजाएगा, hemisphere का surface area, 2 pi r square, cylinder का curve surface area, 2 pi r h, 2 pi r common, r plus h, 2 into 22 by 7, अगर नहीं लिखा हुआ तो 22 by 7, 7 plus 6, 44 into 13, इसकी multiply करेंगे, 272, cm square, next, इसके exercise का question number third करेंगे, question number third, same है, hemisphere, अब इसके उपर यहाँ पर बना हुआ है, toy, toy, इसको toy कहेंगे, यह यहाँ पर बना हुआ है, तो फिर से लिखेंगे, x side hemisphere, x side cone, तो radius दोनों का सेम है, 3.5, toy की जो height है, 15.5 है, तो, cone की जो height है, 15.5, minus 3.5 is 12, तो, सबसे पहले हम, because, cone का, इसका तो formula में पता है, 2 pi r square होता है, इसका होता है, pi r l, what is l, slant height, l निकालेंगे, r square प्लस h square, 3.5 whole square, plus 12 square, 144 plus, this 12 आ यहां पर, अब इसको add करेंगे, 156.25, इसका square root निकालेंगे, 1, double 2, अब यहां पर 5 लिखेंगे, तो यह आजेगा, 12.5, length, l, तो अब हमने निकालना है, area, तो वो बनेगा, 2 pi r square, plus pi r l, अब इसमें आप values, पुट करोगे, pi common, r common, 2 r plus l, 22 by 7, radius की value, 3.5, 2 into 3.5, plus 12.5, तो इसको solve करेंगे, तो आपका answer, क्या आएगा, यह आप मेरे को, comment box में बताऊगे, तो नेक्स्ट, जो question है हमारा, वो है हमारा exercise, 13.2 का, question number first, तो, एक hemisphere, इसके उपर एक con, यहाँ पर, same hemisphere, और cone, दोनों का जो radius है, वो सेम है, 1,1 cm, height of cone given है, 1 cm, is equal to radius, तो find the volume, in term of pi, volume, hemisphere का होता है, 2 by 3 pi r cube, तो उसका होता है, cone का, 1 by 3 pi r square h, तो 1 by 3 pi r square common, यहाँ आज़ेगा, 2 r plus h, 1 by 3 pi r की value 1, 1 by 3 into pi into 3, यहाँ आज़ेगा, pi cm cube, volume, तो ऐसे यह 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 वाला question कर सकते हो, आप, अब, next question है, जो हमारा, वो है आपकी example number 8, NCRT, तो इसमें कहा गया है, एक कौन है, कौन, जिसकी height हमें given है, 24 cm, and radius given है, इसको हमने, एक, इससे हमने clay ना दी यहाँ पर, reshape देके, तो वो sphere की shape में है, अगर आप किसी चीज़ को melt करते हो, जा आप reshape करते हो, तो उसका volume सेम रहता है, तो sphere का radius हमने निकालना होगा यहाँ पर, यह दिखा होगा यहाँ पर, इसका volume होता है, 1 by 3 pi r square h, तो sphere का हो गया, 4 by 3 pi r1 डालेंगे यहाँ पर, क्योंकि different होगे, pi के साथ pi cancel, h 24, 3 के साथ 3 cancel, r1 cube is equal to 6 cube, तो r1 कितना होगा हमारा, 6 cm, बड़ा easy था यह question, आपका exercise 13.3 का, जो important question है आपके, जो आपने करने है, question number first, second, fifth, sixth, eighth और ninth, यह सारी exercise ही important है, seven, eighth, ninth, यह सारी important है आपके question, तो मैं, पहले तो question number second discuss करता हूँ आपका, हमारे पास तीन स्फियर हैं, first, second, third, इसका radius r1, r2, r3, इन तीनों को melt करके, हमने एक बड़ा radius स्फियर फॉर्म किया, जिसका radius r है, तो इन तीनों का जो volume है, 4 by 3, pi r1, q, 4 by 3, pi r2, q, and 4 by 3, pi r3, q, is equal to 4 by 3, pi r, q, 4 by 3, pi सब का cancel, इसका radius हमें 6 गिवन है पहले का, और दूसरे का गिवन है हमें 8, और तीसरे का गिवन है हमें 10, तो radius निकालना था इसका, यह आजगा, 256, 512, and 1000, तो यह किसका cube होता है, 12 का, तो radius, 12 आगया, important question है यह वाला, second वाला, यह सारी important है, इस exercise के सारे question बहुत ज़्यादा important है, तो next जो question है हमारा, यह question number 7, तो एक cylindrical bucket है, जिसकी height हमें given है, and radius given है, अब इसमें, sand, बरी हुए है, जिसको हम rate बोलते हैं, इसको अगर हम, empty कर देंगे, वो rate, जो यह sand है, कौन सी shape लेगी यह, कौन की, तो उसका, height हमें given है, capital H लेख लेंगे, और radius निकालना है बस, यह question है, तो दोनों के volume, same होंगे, इसका volume, pi r square H, और दूसरी का, 1 by 3, pi r square H, तो pi के साथ, pi cancel, radius कितना है, 18 into 18, height 32, 1 by 3, r निकालना है, H 24, यह cutting कर देंगे, तो r square is equal to, 18 into 18, 2 into 2, तो r की value, यहाँ पे हम pair, form कर देंगे, 18 into 2, तो r की value, 36 आ जाएगी हमारी, जो हमारा question number 8 है, इसी exercise का, 8 और 9, यह आपने बिल्कुल छोड़के नहीं जाने, 8 मैं discuss करूँगा, 9 तो आप खुद करोगे, 8 एक हमारे पास channel है, उसकी हमें width given है, और height given है, length हमें given है, 10 km per hour, km को meter में convert करेंगे, 1000 hour को minute में करेंगे 60, यह आ जाएगा हमारा, meter per minute, यहाँ तक, अब volume निकालेंगे, L into B into H, 1500 meter cube, यह volume आ गया, अब यह volume हमें निकालने को कहा है, उसने पहले तो 30 minute का, 30 minutes का जो volume है, वो कितना होगा, into 30, यह 1 minute का है न, यह 30 का कितना हो जाएगा, 45,000 meter cube per minute, यह आ गया, अब निकालने को कहा गया है, हमारे पास formula होता है, height is equal to volume upon area, यह relation होता है, तो हमें कहा गया है, आपने कितने area को irrigate कर सकते हो, अगर, field में हमने, 8 cm पानी, वो, standing water हमने, खड़ा करना है वहाँ पे, तो formula यहाँ पे हुआ, volume upon height, 8 cm, इसको meter में convert करेंगे, 100 के साथ multiply, अब इसकी cutting करेंगे, cutting करने के बाद, जो हमारा answer आएगा, यह सारा, 5,6, 2,500 meter square, यह answer आएगा हमारा, तो इसके साथ, हमारा आज वाला काम complete होता है, कल आपके लिए, chapter number 10, और chapter number 11, और 9, इन सब का, इकठा solution, और साथ में 14, सब के important question, कल आपके साथ discuss करेंगे, अगर वीडियो अच्छी लगे, तो चैनल को subscribe करना, वीडियो को like and share करना, थैंक्यू, बाई,